हालो फ्रेंट्स आम स्वाती सिंग हम जो अपने प्रीविएस येर पेपर कर रहे थे के वीएस के तो आज हमारा ये लास पेपर है के वीएस के प्रीविएस येर सेलुशन में से ये हमारा 2010 का पेपर है तो आज उसको सॉल्व करेंगे के वीएस का प्रीविएस येर कैसा कोशन नमर फ़र्स्ट है आपका शिक्षा को किस वेक्ति की अपनी जिंदगी डैश बनाने में सक्षम बनाने वाली होनी चाहिए जो आपकी एजूकेशन है वो किसी भी वेक्ति जिंदगी में क्या चीज महत्य पूंट रखने के लिए होनी चाहिए बहतर संतोष जनक और सार्थक सभी संबंदितों के लिए महत्यबूरू तो इसका आंसर होगा D कि बहतर बनाने के लिए भी हमारी शिक्षा की आवेशक्ता पढ़ती है संतोष जनक बनाने के लिए भी शिक्षा की आवेशक्ता पढ़ती है और सार्थक बनाने के लिए भी क्या है शिक्षा की जरूरत होती है ठीक है? नेक्स बढ़ते हैं वडमाला की पहचान जो आपके हिंदी की वडमाला होती है काखा, गाचा, ये सब डैश वर्ष की आईयू में शुरू हो जाती है बच्चे के में किस IU में क्या है जो वड़माला की पहचान है वो शुरू हो जाती है वो हो जाती है आपकी 6 वर्ष की IU के अंदर ठीक है नेक्स्ट जब बच्चे खेल समुहों में भाग लेते हैं तब वे क्या सीखते हैं जब बच्चे कोई भी ग्रूप में जब खेलते हैं ग्रूप के अंदर तो वो क्या चीज़े सीखते हैं प्रतिस पर्दा यानि कि कॉम्पटिशन सहयोग एक दूसरे को सपोर्ट करना संगष या हार्ड वर्क करना तो ये सभी जब बच्चा एक खेल ग्रूप के अंदर रहता है तो ये सारी और क्वालिटीज जिसे हम कह सकते हैं वो बच्चे के अंदर डिपलेप होती चली जाती है ठीक है नेक्स मनोविज्ञान समानत्या मानव डैस से सम्मंदित है जो हमारा साइकोलोजी है वो मानव किस चीज़ से सम्मंदित है मानव की किस चीज़ सम्मंदित है भावनाओं से विचारों से आच्रण से ये सबी तो इसका अंसर है D ये सबी कि जो मनोविज्ञान है वो हमारी भावनाओं के बारे में भी हमें बताता है विचारों के बारे में भी बताता है और हमारे करेक्टर यानि की आच्रण के बारे में भी हमें बताता है बच्चे सनकल्पलाओं और उन्हें लेबल देने के बारे में किस परकार सीखते हैं जो सनकल्पनाएं होती हैं बच्चे के दिमाग में मश्टिक्ष में उसके बारे में लेबल देने के लिए बच्चे किस परकार से सीखते हैं बहुतिक जगत के साथ सीधे संपक करने से समाजिक परिस्थितियों से जहां सीखने की पेकरिया में भाषा की कोई भूमिका नहीं होती option c समाजिक परिस्थितियों से जहां भाषा की एक निश्चित भूमिका होती है option d उप्योग सभी तो इसमें आपका option आता है सी, समाजिक परिसितिया जहां भाषा की एक सीखने की क्या है? निष्चित भूमी का होती है. ठीक है? उप्योक सभी अब बताईए इसमें जो भाशा विज्ञान है यानि कि भाशा के बारे में हम सीखते हैं क्या चीज़ें नहीं सीखते हैं तो इसका आंसर है D कि भाशा का उद्गम भी माना है से सम्मंध भी माना है और समय के साथ कैसे कैसे परिवर्तन आ रहा है भाशा में और भाशा कैसे बदल रही है वो हम सारा भाशा विज्ञान में सीखते हैं शारिरिक वृद्धी और विकास कहलाता है परिपक्वन ततप्रता अनुवांशिक्ता और गतिशीलता तो यह है आपका अनुवांशिक्ता कि यह हैरेडिटी से मिलता है बच्चे की किसी भी वेक्ति का जो वृद्धी होती है विकास होता है यह हमें किसे हमारे जीन्स और ह प्राप्त होते हैं यानि कि अनुवांशिक्ता होती है यह ठीक है next विकास को आकार देने वाले बातवरनिक घटकों में शामिल है जो आपका विकास है यानि कि development है उसको एक शेप देने के लिए एक बातवरनिक घटक कौन सा है हमारी संस्कृती पोशन की गुणवत्ता जितना अच्छा पोशन होगा उतना अच्छा बच्चे का विकास होगा क्या वो फिजीकली हो मेंटली हो इमोशनली हो ठीक है next बढ़ते हैं प्रेणा आम तोर पर डैश के बाद होनी चाहिए जो बच्चे को प्रेणा देनी चाहिए वो किसके बाद देनी चाहिए आम तोर पर पारितोषिक के बाद प्रोसाहन के बाद नतीजे की जानकारी के बाद या दंड के बाद तो यह देनी चाहिए प्रोसाहन के बाद एक class monitor चुनने का क्या मापदंट होना चाहिए आप अपनी class में कोई monitor का चुनाव कर रहे हैं कि एक बच्चे को monitor बना दिया जाए तो क्या चीज़ों को ध्यान में रखके क्या है आप monitor का चुनाव करेंगे शैशनिक प्रदेशन यानि कि उसके educational जो भी उसका presentation रहा है उसको ध्यान में रखकर शारिर गटन उसका physically वो कितना fit है या नहीं है यह चीज़ ध्यान में रखके चात्रों की पसंद या शिक्षकों की पसंद तो आप रखेंगे education को ध्यान में कि शैशनिक प्रदेशन उसका कितना अच्छा है क्योंकि एक monitor बनने के बाद बच्चे के ऊपर बहुत सारे responsibilities और बहुत सारे काम ऐसे आजाता है कि वो अपनी पढ़ाई की तरफ भी थोड़ा कम focused हो पाता है ठीक है तो दोनों चीज़ों को manage करना की class monitoring भी manage करना और अपनी पढ़ाई भी manage करना tuition भी manage करना या curriculum activities भी manage करना उन सब को manage करना बहुत important हो जाता है नहीं तो उस बच्चे को बहुत अपनी studies से सफर करना पड़ता है तो इसलिए अगर वो बच्चा पहले से पढ़ाई में बहुत superior है या अच्छा manage कर सकता है तो आप उसी बच्चे को monitor बनाईए क्योंकि आपको पता है कि वो responsibilities के साथ साथ भी अपनी studies में क्या है कमजोर नहीं पड़ेगा ठीक है एक अच्छे शिक्षक को सबसे जादा संतोष डैस से मिलता है एक जो अच्छा teacher है उसको सबसे जादा satisfy कब होता है आपस के वेक्टियों में अपनी लोग प्रता जब आपस के जो teachers होते हैं उसके अंदर अपनी वावाई सुनने को मिलती है तब उची हैसियत जब उसके सामने क्या है उची हैसियत उसको मिल जाती है आर्थिक लाब सम्मान और प्रतिष्ठा कि एक जो अच्छा teacher होता है उसको सबसे जादा satisfaction कम मिलता है जब उसको सम्मान दिया जाता है ऐसे टीचर उसकी पतिष्ठा की जाते हैं उसको एक रोल मॉडल या एक रोल टीचर माना जाता है ठीक है नेक्स स्कूल के गेट के पास से अपने चात्रों की घटिया भोजन समागरी खरीदने से रोकने के लिए आप क्या करेंगे जैसे आपने देखा होगा जो गौर्णमेंट स्कूल होते हैं प्राइविट सभी स्कूलों के बार आपने बहुत सारे वेक्तियों को देखा हो जैसे ठेली टेली लगा के रखते हैं कि चाठ पकोड़ी की छोले कुल्चे की चूरन की सब की तो वो अगर समागरी अच्छी नहीं है खाने की ताकि बच्चे बिमार ना पड़े और आपको उनके हेल्थ पर ध्यान देना है बाकी चीजों पर ध्यान देना है तो आप क्या चीज प्रिंसिपल को सूचित करेंगे, इस बारे में प्रिंसिपल को सूचित करेंगे, कि ऐसे से कहानी हो रही है कि बाहर ये ठेली वाले हैं विकेरता हैं और option D छात्रों की सभा में घोशना करेंगे कि उन्हें ऐसा भोजन खरीदने से बचना चाहिए तो option D है कि आप बच्चों को बताएंगे कि उसके नुकसान क्या है और हमें ऐसा खाना क्यूं नहीं खाना चा अनुशाशन में बांधा डालते हैं तो आप क्या करेंगे जब कुछ शात्रों होते हैं जो कक्षा के अनुशाशन में DC प्लेइन में बांधा डाल रहे हैं कोई ना कोई इंटर्पेट कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे चात्रों को डराने के लिए उन में से कुछ को निकास शामें काम करेंगे और D उन छात्रों को सक्त सजा देंगे तो इसका option है C कि आप बच्चों के साथ क्या है अच्छे सम्मन्द स्थापित करेंगे और उनसे इन conditions के होने का और ऐसे interpret करने का reasons जानने की कोशिश करेंगे then उनको शॉट आउट करेंगे कोई शिक्षक किसी प्रकार अपने छात्रों का पसंदीता बन सकता है माली जी कोई टीचर है तो वो किस प्रकार से अपने छात्रों का पसंदीता शिक्षक या टीचर बन सकता है हर कोई होता है ना हर किसी का कोई ना कोई फेवरिट टीचर होता है कि बहुत पसंद है साइंस के तो उनमें क्या ऐसी खास बात होती है कि वो पसंदीदा हो जाते हैं फर्स्ट ऑप्शन उन्हें अपना घ्रह कार्या पूरा करने में मदद करना बच्चों के होंवग करने में आप मदद करें तो शायद फेवरिट बन सकते हैं उन्हें कहानिय और चुटकुले सुना कर आप फेवरिट बन सकते हैं उनका पाठे करम तेजी से पूरा करा कि फेवरिट बन सकते हैं उनके साथ सानुबूती पूर्ण तरीके से वहवार करना तो उसका आंसर है D कि उनके साथ सानुबूती पूर्ण तरीके से बात करना वहवार करना मतलब हर चीज में बच्चे को सपोर्ट करते वे चलना मैं यह नहीं कह रही कि गलत चीजों में सपोर्ट करना गलत चीज़ों पर उनको सही दिशा ब्रदान करना, डाटना और सजा देना उसका सही तरीका नहीं है, आप उनको प्रॉपर गाइडेंस प्रोवाइड करा सकते हो, उनकी काउंसलिंग कर सकते हो, तो वो भी एक सानुबूती बुन तरीके होते हैं बच्चे के साथ सपोर्ट क करने के, ठीक है, नेक्स बढ़ते हैं, एक शिक्षक के रूप में, आप जिस तरीके से वहवार करना पसंद करेंगे, आप एक टीचर हैं, तो आप कैसा वहवार करना पसंद करेंगे, लोकतांत्रिक, निरंकुष, सब के लिए स्विच्छा चारी, जैसा परिस्थिती के अन तो बिहेवियर है, उसको मैनुप्लेट नहीं करोगे, मतलब मैं यह नहीं कह रही, कि मानले जे, अभी गेम्स का पीरेड है, तो महाँ पे आप क्या स्टिल बहुत स्ट्रिक वाली टीचर बनके रहों, तो यह मत सोचेगा, कि जैसी परिस्थिती के अनुसार उच्छी तो व अनुशाशन ही तरीके से वहवार करना शुरू कर दे, तो आप क्या करेंगे, सेम कोशन है, थोड़ा सा घुमा के दिया है, जैसे पहले वाला कोशन था, पहले से पहला वाला, कि अनुशाशन ही इन करते हैं, बच्चे discipline भंग करते हैं, तो उनके लिए क्या करना चाहिए, तो यहाँ पे भी वही चीज़ है, इसमें option है, आपके उसके माता पिता को शिकायत करेंगे, principle को report करेंगे, उसकी समस्या जानेंगे और मदद क करेंगे, तो option C, चीक है, next question, यदि किसी बच्चे के माता पिता report करते हैं, कि उसने जूट बोलना शुरू कर दिया है, और ग्रै कार्य की परवा नहीं करता, तो आप क्या करेंगे, अब किसी के पेरंस आपके पास आके बोलें, कि हमारा बच्चा क्या है, जूट बोलने करने के बाद, कक्षा के सामने उसकी पोल खोलेंगे, और उसे अपमानित करेंगे, उस बच्चे के प्रती जादा सतर्क रहेंगे, और उसे परामश देंगे, कुछ खास परवा नहीं करेंगे, क्योंकि माता पिता को इस बारे में पहले से पता है, और D है, बच्चे को उस बच्चे के प्रती जादा सतर्क रहेंगे और उसे परामश देंगे मतलब उस बच्चे के बारे में सतर्क रहना मतलब आप उस बच्चे को नोटिस करते रहेंगे टाइम टू टाइम और उसको ध्यान में रखेंगे अपने और उसे टाइम टाइम पर क्या है परामश यान तारीफ करना चाहेंगे आपका समाज है। कैसे करेगा?" उसकी आर्थिक हैसियत को देखके "... समाज की लोगप्रेता को देखकार ग्यान और सम्मान को देखकर outta अधिकार और ताकत को देखने." तो आप क्या चीज़ू के बारे में। उसकी प्रशंसा करेंगे ग्यान और सम्मान कि उसमें कितना अच्छा ग्यान है एक अच्छे शिक्षक की प्रशंसा के लिए आप सबसे जादा उप्यों क्या मानेंगे कि उसका ग्यान कितना है तो उसको नॉलिज कितनी है और उसका सम्मान कितना है ठीक है नेक्स बढ़ते है पारंबिक शिक्षक को किस बात को ऊची प्रात्मिक्ता देनी चाहिए जो पारंबिक शिक्षक होते हैं जो आपका प्राइमरी टीचर होते हैं प्राइमरी टीचर होते हैं तो उनको किस बात पर प्रात्मिक्ता पहले देनी चाहिए माता पिता के साथ बात्ची पर साती शिक् लेकिन आपको जिसको पढ़ाना है पहले आपको उसके बारे में पता होना चाहिए कि आपकी क्लास के अंदर कितने बच्चे हैं कैसे behavior के हैं कैसा उनका mental ability है कैसा उनका level है behavior कैसे बाकी सारी चीज़ें ठीक है next आम तोर पर कहा जाए तो पढ़ाई की आविशक्ता डैश में दिखती है आम तोर पर अगर हम कहते हैं कि पढ़ाई की आविशक्ता कहा दिखती है सभी चात्रों में चात्राओं में कमजोर चात्रों में अपंगों में तो मतलब सभी चात्रों में पढ़ाई की आविशक्ता दिखती है वो कोई अलग-अलग categories में divide नहीं है कि special child को ही पढ़ाई मिलने चाहिए या फिर disabled child को ही क्या है पढ़ाई मिलने चाहिए ठीक है next question चात्र की पढ़ाई में पष्ट रूप से सुधार आता है जब चात्र की जो पढ़ा लाई है अधिगम है उसमें सुधार आता है क्या काम करने से चात्र लक्षक के अंदृत freaked और सकर्य हो जाता है इसी लीए शीक्षक अंडत होता है संसान का प्रृमुक्स अधरख और अस्तार हो भूटा है माता-पृ recyclinga और सहयोगी होते हैं तो चात्र ú collaborate और लक्ष केंद्रित हो जाता है तब उसकी पढ़ाई में सुधार आता है अब जैसे आप हैं आपको पते कि केवीई के लिए क्या है प्रिपेयर करना है तो आपको अपना लक्षे पता ही है पहले से तो जितना लक्षे पता होगा आप इसके लिए उतना hard work करेंगे उतनी महनत करेंगे पढ़ाई करेंगे तो जब बच्चे को लक्षे मिल जाता है तो वो और उतना active हो जाता है अपनी पढ़ाई में सुधार करने के लिए ठीक है next वन्य जीवन पर कोई पार्ट पढ़ाने के लिए निमलिखित में से कौन सी विधी समगरी सबसे उपयोग्द है आपको वन्य जीवन के बारे में पार्ट पढ़ाना है यानि कि जो बच्चे का environmental studies है और ये सारी चीज़े साइकिल है environmental उसके बारे में पढ़ाना है तो उसके लिए आप करेंगे दौरा चीक है next व्यक्तिकत ध्यान शिक्षा डैश के लिए वाचने मानी चाती है जो व्यक्तिकत है मतलब एक किसी को आप पर्सनल टीचिंग दे रहे हैं किसी को पर्सनली ध्यान में रखके के लिए सबी चात्रों के लिए धीरे धीरे सीखने वालों के लिए बुद्धिमान और पति भावान के लिए तो option D कि धीरे जो चात्री सीखते हैं आप उनको पर्सनल टीचिंग कर सकते हैं और बहुत जादा special superior child होते हैं उनके लिए आप क्या है व्यक्तिकत रूप से उन ठाग जाते हैं रोचक शिक्षन विदियो की कमी होना शिक्षकों का चात्रों के प्रतिकठोर रवया होना चात्रों की पढ़ाई में रुच्ची की कमी होना चात्रों के घरो से स्कूल की दूरी होना तो इसका अंसर है रोचक शिक्षन विदियो की कमी होना इसी कारण से ब गठित बनाया जाता है उसको क्यों बनाया जाना चाहिए यह अनुशाशन हिंता को बढ़ावा देता है छात्रों का समय बरबाद करता है छात्रों में नेत्यत्र की भावना विक्सित करता है कि वो क्या है कोई भी आप जितना ग्रूप बनाएंगे बच्चों के लिए तो बच्चों में वो लीडर्शिप की भावना क्या है विक्सित करेगा ठीक है किरिया कलाप में शारीरी कारें शामिल किया जाता है इसलिए बच्चे सीखते हैं किरिया कलाप छात्र दवारा खुद किया जाता है इसका option है A, करने से, जितना बच्चे करेंगे learning by doing उतना अच्छा सीखेंगे, next, छात्र आम तोर पर वैसे शिक्षक के प्रशनसक होते हैं, जो छात्रों को अच्छे अंक के साथ पास करें, जो शिक्षक है, वो कैसे बच्चों को क्या है, कैसे शिक्षक ज्यादा पसंद आते जो छात्रों को अच्छे अंक दे, बच्चों को अपने छात्रों को डराता नहीं हो, option B, अपने छात्रों को डराता नहीं हो, option C, छात्रों की जरूरतों को समझता हो, option D, सभी छात्रों की साथ दोस्ताना वहबार करता हो, तो option C, यह इसका answer है, कि छात्रों की जरूरतों को समझता हो, उनकी नीड्स को और उनकी आवशक्ताओं को as a teacher समझता हो, कि उनकी क्या नीड्स है, उनको किसी चीज की जरुवत है, जिससे उनकी learning हो सके या वो अपना develop कर सके, ठीक है, next, छात्रों में समझता का गुण विक्सित करने के लिए, शिक्षा को क्या करना चाहिए, बच्चों के ने समझता का गुण विक्सित करना है, तो as a teacher क्या responsibility बनती है, वैं उन्हें दयालू व्यक्तियों का आच्रण दिखाए, वैं उनके महत्व के बारे में पता है, c, समवेदना से जुड़ी शैशिक गति विदियो की स्कूल में विविस्था करे, d, इस बारे में अनेक उधारन दे, तो answer आपका c, की समवेदना से जुड़ी शैशिक गति विदियो, यानि की education activities को स्कूल में involve करे और बच्चे को सीखने के मौके दिये जाएं, next question, विविस्थ क शिक्षा, dash के नियंतरन के अधीन होनी चाहिए, जो एक विविस्थ शिक्षा होती है, वो किसके अधीन होनी चाहिए, सरकार, शिक्षित वेक्तियों के, ग्याय सरकारी संगटनों के, ये सबी, तो इसका answer है, ये सबी, निमलिकित में से किसे आप स्कूलों में बढ़ती, अनुशाशन हीनता का एक प्रमुक कारण मानते हैं, इसकूलों में जो अनुशाशन हीनता बढ़ रही हैं, उसका एक प्रमुक कारण क्या है, चात्र संगों का प्रभाव, असरदार मांगदक्षन की कमी, राचनेतिक हसाशेप, माता-पिता और अभिवावकी की दखल अंदाजी तो इसका अंसर है B, असरदार मांगदक्षन की कमे, जो बच्चे का प्रॉपर मांगदक्षन नहीं कर पा रहे हैं, उसकी कमी बहुत हो रही है, ठीक है, नेक्स, पढ़ाई को बढ़ावा देने में निमलखित में से क्या सबसे महत्यपूर्ण है, अगर आपको बच्चे के ल जरूरी है, चिंचित माता परता जरूरी है, जो उनके पढ़ाई के बारे में सोच विचार करें, व्यस्त स्कूल कारेकरम होना चाहिए, और पढ़ाई का प्रेना दायक महौल, तो अप्षन है इसका D, कि पढ़ाई का प्रेना दायक महौल हुना बहुत है, जिसस्थे की अनुशाशन बनाए रखता है वो एक अच्छा टीचर है छात्रों को अच्छे अंक पाने के तरीके सिखाता है वो एक अच्छा टीचर है रोचक तरीके से पढ़ाता है ताकि बच्चों को पढ़ाई में मजा आए वो एक अच्छा टीचर है कभी छुटी नहीं लेता तो इस जो टेकनीक्स है वो क्या होती है छात्र केंद्रित होती है शिक्षक केंद्रित कक्षक केंद्रित या विश्य केंद्रित तो वो होती है आपकी छात्र केंद्रित ठीक है 140 और इस से उपर के स्तर का IQ रखने वाले व्यक्ति डैश के रूप में जाना जाता है तो किसके रूप में जाना जाता है, विलक्षन, स्रेश्ट, अतियन्द बुद्धिमान, इन में से कोई नहीं, तो वो होते हैं अतियन्द बुद्धिमान को सीखने और सीखी गई बातों का परियोग में लाने की प्रक्रिया डाश के रूप में माने जाते हैं जो आपको सीख चुके हैं पहले और सीखी गई बातों को क्या हैं दुबाला से किसी नई चीज में लेकर आ रहे हैं उनका प्रियोग कर रहे हैं तो उसको क्या कहा जाता है सहयोग, आत्मसात्यकरन, संगष या रटना तो उसको कहा जाता है आत्मसात्यकरन नेक्स कोशन प्रतिभा शाली छात्र जो आपके गिफ्टेड या सुरी जो सुपीरियर बच्चे होते हैं वो कौन से होते हैं टैलेंटिड बच्चे टैलेंटिड बच्चे कौन से होते हैं फैसले लेने में स्वतन्त होते हैं, अंतरमुकी प्रकरती के होते हैं, प्रतिबाल शाली छात्रों को शिक्षकों की आवेशकता नहीं होती, अपनी जरूरतों के मामलों में गैर मुखर होते हैं, तो वो होते हैं अंतरमुकी प्रकरती के, ठीक है? बीज के अनुकरन की अबधारना को पढ़ाने के लिए सबसे अच्छा तरीका कौन सा है जब आप बीज के बारे में बच्चे को पढ़ा रहे हैं जैसे एक बीज बोना है या साइंस से रिलेटेड जो आपका अनकुरन का टॉपिक है तो उसको आप कैसे पढ़ाएंगे विशृत व्याक्या प्रदान करेंगे उसके बारे में लेक्चर देंगे बीज विकास करने की तस्वीर याने की पिच्चर दिखाएंगे चात्रों के दुआरा बीज लगाना और अनुकरन का निलेक्षन करने को कहेंगे बोड पर चित्र बना देंगे और विवरंड देंगे एक बोड पर चित्र बनाएंगे उसका अनुकरन का पूरे का और पौधे का और उसके बारे में क्या है बच्चों को समझाएंगे तो इसका उप्शन है C चातरों को क्या है, बीच लगाने को खुद कहेंगे और अनुकरन करने के लिए कहेंगे कि आप खुद बीच लगाएं और उसको देखें कि कैसे कैसे उसका विकास होता है, कब-कब उसको किस किस जीज की नीड होती है ठीक है? Next, विकास 10 से शुरू होता है बच्पन काल के पूर्व, प्रसव काल के पूर्व, बच्पन काल की अवस्ता, बच्पन काल के बाद, तो यह शुरू होता है, प्रसव काल के पूर्व, जो बच्चे का एक विकास है, वो मा की जो गर्ब होता है, उसी के अंदर शुरू हो जाता है, तो यानि कि प्रसव काल से पहले ही उसका विकास होने लग जाता है बच्चे का नेक्स द्रिशे श्रिवे और शारिर्ग गति विध्यों गति विध्या एक शिक्षक को शिक्षर में मदद करती हैं क्योंकि वे जो आपकी audio visual aids हैं और जो activities कराई जाती हैं शारिर्ग ग्रूप से वो एक शिक्षक को शि इंडरियों का अधिक्तम उपएयोग करके शीकने में सहयोगी होते हैं प्रभावी मुल्यांगान की सूविधा प्रदान करते हैं तो option c 27 का अधिक्तम उपएयोग करके क्या सीखने में सहयोगी होते हैं कि बच्चे क्या है आप उसके अनर audio visual aids भी. या बच्चे का दिरिश् physical activities भी कर रहे हैं तो उसकी क्या इंद्रिया यानि की senses active है तो वो उसके द्वारा क्या है सीखने में सही योगता प्रदान कर रहे हैं ठीक है तो आज इसमें हमने ये 150 तक के questions discuss कर लिए ये हमारे KVSK 2010 के थे आपने एक चीज़ नोटिस कर योगी इसमें की काफी questions क्या थे बार से तीन से चार question है जो बार बर repeat हुए हैं तो आप सोच सकते हैं कि previous year question में से भी जो हम discuss कर रहे हैं और उसको से अलग भी आप practice set papers करते हैं बाकी चीज़े तो वो कितने helpful हैं कि आपके तीन से चार नंबर तो सीधे यहीं से खड़े हो जाएगे क्योंकि आपको answers direct previous year से मिल जा करता है उसके अलावा भी आप practice set papers भी करिए अपनी practices के लिए क्योंकि उसमें भी आपकी skills बहुत अच्छी हो जाएंगी आपको पदा चलेगा कि कोशन को कैसे manipulate किया जाता है कैसे moderate किया चाता है ताकि आपको महां पर उस time पर किया किसी भी question को समझने में इतना सादा time नहीं लगेगा ठीक है तो all the best for your exams और अभी आज की video finish करते हैं इसी के साथ thank you so much for watching this video thank you